नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कक्षा दस विज्ञान के अध्याय पाँच के जो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है उसमें। दोस्तों इससे पहले हम चार अध्याय तक कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम अध्याय पाँच पढ़ने जा रहे हैं। और इसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि पिछला रिकॉर्ड इसका क्या रहा या पिछले किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो मैं आपको बता दूं, पिछला एक एक नंबर के जो क्वेश्चन थे यानी कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन थे वो दो नंबर के आए, इसमें से दो नंबर का एक क्वेश्चन आया और चार नंबर का एक क्वेश्चन आया। टोटल की बात की जाए तो आठ नंबर का आया था, टोटल आठ नंबर का आया था। वर्तमान में ब्लूप्रिंट में क्या है, वर्तमान में टोटल आठ नंबर का आना है, लेकिन आपको पता है ये तो दिया नहीं गया है कि कितने नंबर का कौन कौन से क्वेश्चन आना है। अब तो टोटल आठ नंबर का आना है तो हम आठ नंबर के हिसाब से पढ़ेंगे और लगभग लगभग आपका यही इसी तरीके से आएगा, ठीक है, क्योंकि नंबर में चेंज नहीं हुआ है। आठ का पिछली बार आया था और आठ का अब आ रहा है, ठीक है। चलिए तो इसको बिना देर किए हम क्वेश्चन इसके इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट करते हैं, ठीक है। हाँ देखिए, अच्छा मैं एक बात और बता दूं आपको, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपको इसमें लास्ट तक रहना है ताकि आपको पूरे क्वेश्चन मिल सकें, ठीक है। अंत तक अगर आप रहोगे तो आपको पूरे क्वेश्चन मिल जाएंगे। आपका पहला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री पौधा कहाँ से प्राप्त करता है? तो ये आपका आंसर दे रखा है, आप आंसर लिख सकते हैं, ठीक है, और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ, आंसर आप कहीं से भी कर सकते हैं। पाचक एंजाइम का क्या कार्य है, ठीक है, ये इसका आंसर है। और अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कैसे होता है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन हो गया। अगला देखिए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भोजन के पाचन में लार की भू, क्या भूमिका होती है, देखिए 2020 में पूछा गया था, ठीक है। और फिर आपका आता है, हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी के क्या परिणाम हो सकते हैं, 2022 में आया था, ठीक है। अगला है, जाइलम तथा फ्लोएम में पदार्थों के वहन में क्या अंतर है, ठीक है, ये हो गया। अगला क्वेश्चन है, जल से बाहर निकालने पर मछलियाँ क्यों मर जाती हैं, ये आपका आंसर दे रखा है, आप चाहो तो इसमें से लिख सकते हो, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट लेकर बाद में लिख सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है, स्वपोषी पोषण किसे कहते हैं, ये देखिए 2022 में पूछा गया था, ठीक है। और जे प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि का केवल रासायनिक समीकरण लिखिए, तो ये 2023 में दो नंबर में पूछा गया था, कितने में, दो नंबर में। ये आपकी जो है रासायनिक समीकरण है, ठीक है, इसको आप लिख सकते हो, ओके। अब अगला देख लीजिए, ये भी आपका 2023 में पूछा गया था, ठीक है। देखिए विषमपोषी पोषण किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए, 2023 में पूछा गया था। अब देखिए आप यहाँ एक चीज़ नोट देखिए क्या है कि स्वपोषी पोषण किसे कहते हैं, 2022 में पूछा गया, पूछा गया। अब यहाँ पूछा गया विषम पोषी पोषण किसे कहते हैं, देख लीजिए 2023 में पूछा गया, मतलब उसी जैसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उसका अपोजिट वाला, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन लगभग एक ही चैप्टर से और मतलब एक ही आधार पर पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अब आता है हमारा चार नंबर का क्वेश्चन, मानव के आहार नाल का चित्र बनाकर निम्न को निम्नांकित कीजिए। मुख ग्रसनी, अमाशय, आंत, इनके बारे में आपको लिखना है। तो यहाँ ये सबके बारे में दिया है, जिस चित्र आपके पास होगा इसको बढ़िया से आपको बनाना है और लिख लेना है, ठीक है। ये चित्र आपसे पूछा गया है, तेईस में पूछा गया है, देख लीजिए ये लिखा है, ठीक है, ये तेईस में पूछा गया है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन है, ये चित्र है आप सब देखिए, मानव के श्वसन तंत्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। तो ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। इसको ध्यान से आप बना लेंगे, सीख लेंगे अच्छे से। और अब है इम्पोर्टेंट, ये आपसे पूछा गया 2023 में, ये भी पूछा गया है, यानी कि उसके अथवा में पूछा गया था, देख लीजिए। मानव हृदय का व्यवस्थात्मक चित्र बनाइए, ये हृदय का चित्र, ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट है, जो इस बार आने वाला एक क्वेश्चन है, देख लीजिए ध्यान से इसको, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। धमनी एवं शिरा में अंतर, तो ये अंतर दे रखा है, तीन पॉइंट इधर है और तीन पॉइंट इधर है, देख लीजिए, दो इधर दे रखे हैं, ठीक है। तो ये अंतर आप अच्छे से लिख लेंगे और याद कर लेंगे इनको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए जो क्वेश्चन है, दीर्घ उत्तरीय सॉरी मानव के आहार नाल का वर्णन कीजिए, चार नंबर वाला क्वेश्चन है। तो आहार नाल के कौन कौन से होते हैं, मानव के आहार नाल के पाचन तंत्र का वर्णन, ठीक है, निम्न होते हैं। नंबर एक मुख गुहा, नंबर दो ग्रसिका, नंबर तीन अमाशय, नंबर चार आंत्र, नंबर पाँच ग्रहणी या ड्यूओडेनम, ठीक है। तो ये है, और दो आपके इधर है, ये है क्षुद्रांत, एक है क्षुद्रांत और एक है बृहद्रांत, ठीक है। तो ये आपके मानव मानव के आहार नाल का मतलब कुछ तंत्र है, ठीक है। अब आता है आपका ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए इनको भी पूछा जाता है, बाईस में आए थे अंतर, ठीक है। तो आपसे पूछा गया जाइलम एवं फ्लोएम में अंतर, तो ये अंतर है जाइलम और फ्लोएम, ये चार चार अंतर दे रखे हैं, ठीक है। और यहाँ एक और एक क्वेश्चन, रक्त और लसिका में अंतर, ये भी बाईस में पूछा गया है, देख लीजिए। देखिए एक चीज़ क्लियर है, क्या है, बाईस में पूछा गया था एक अंतर, तो उसके अथवा में दूसरा अंतर पूछा गया। तेईस में एक चित्र पूछा गया, उसके अथवा में भी चित्र पूछा गया है। इस बार क्वेश्चन आने की संभावना है, तो आप ये अंतरों को अच्छे से करोगे, रक्त और लसिका में अंतर, ठीक है, जी अंतर है जी, आपके चार चार पॉइंट दे रखे हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोनों क्वेश्चनों का, जी है, ठीक, ओके।
देख लीजिए, अब है आपका छह अध्याय, अध्याय छः नियंत्रण एवं समन्वय। अब इसका थोड़ा देख लेते हैं, पिछली बार कैसा पूछा गया, इस बार क्या आना है। तो देख लीजिए, पिछली एक नंबर की चार ओटी पूछी गई और तीन नंबर का एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो टोटल कितना हुआ, चार और तीन सात। और इस बार आना है इसमें अभी यानी कि इस साल पूछा जाना है छः नंबर का, टोटल छः नंबर का पूछा जाना है। तो लगभग क्वेश्चन में चेंज नहीं होगा, ओटी वो एक आध कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ओटी इसकी अच्छी करना है क्योंकि ओटी इसमें से लगभग तीन चार नंबर की पूछी जानी है, तो आप बहुत अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। छः अध्याय के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। हम एक अगरबत्ती की गंध का पता कैसे लगाते हैं, क्वेश्चन जो हो गया। दूसरा है प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क की क्या भूमिका होती है। और नंबर तीन क्वेश्चन है पादप हार्मोन क्या है। इसका देख लीजिए, ये आंसर है। आंसर का आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं तीनों का साथ में, ठीक है। चलिए, ये है आयोडीन युक्त नमक के उपयोग की सलाह क्यों दी जाती है, ये आपका आंसर है। आप चाहो तो इसको रोक के, वीडियो को रोक के लिख सकते हो, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, आंसर का। और ये है मधुमेह के रोगियों की चिकित्सा इंसुलिन का इंजेक्शन देकर क्यों की जाती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अच्छे से लिख लेना है आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तीन नंबर में पूछा जाने वाला सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तंत्रिका कोश का न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये आपका दे रखा है, इसका आपको चित्र बनाना है, ध्यान से पढ़ना है इसको, बहुत मोस्ट है, ठीक है। ये आपको चित्र बनाना है, किताबों में भी दिया रहता है तो आप कहीं से भी बना सकते हैं, ठीक है। और इसमें से बनाना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये आपका है, देखिए मनुष्य के मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाइए, 2020 में पूछा गया है, इस बार भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप इस चित्र को अच्छे से बना लें, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न हार्मोन्स में से प्रत्येक का एक एक कार्य लिखिए। थायरोक्सिन का कार्य लिखना है, इंसुलिन का कार्य लिखना है, एड्रीनेलिन का कार्य लिखना है, वृद्धि हार्मोन्स, टेस्टोस्टेरोन। तो ये दे रखे हैं आपको, देखिए सबके बारे में। ये थायरोक्सिन ये दे रखा है, इंसुलिन, ठीक है, सबका आंसर दे रखा है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है जो है मानव मस्तिष्क के कोई तीन कार्य लिखिए। देखिए 2023 में पूछा गया था, ठीक है। ये आपके आंसर दे रखे हैं, मानव मस्तिष्क के तीनों कार्यों के ये आंसर दे रखे हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं।
जी, मनुष्य में पाई जाने वाली किन्हीं तीन अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम एवं उनके उनसे स्रावित हार्मोन के नाम लिखिए। तो देखिए जी, अंतःस्रावी ग्रंथियां और स्रावित हार्मोन ये आपके दे रखे हैं, तीन नंबर में पूछा गया है। देखिए 2023 में पूछा गया है, इनके पिछली बार पूछा गया था, ठीक है। तो ये कुछ पाँच और छः अध्याय के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, आप इनको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए, ताकि आपके अच्छे नंबर आ सकें। और अगर आपको ओटी की ज़रूरत है तो आप मुझे बोल दी, इस कमेंट कर सकते हैं, तो मैं ओटी की वीडियो एक पूरी एक साथ सभी अध्यायों की एक वीडियो बना कर डाल दूंगा, ताकि आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएं। चलिए, यहाँ तक सुनने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है।